हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हो आप लोग और कैसी चल रही है आपकी पढ़ाई? एक बार मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिएगा। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे यूपी बोर्ड क्लास टेंथ विज्ञान का जो सिलेबस है 2024 के लिए, आज उस सिलेबस के बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। यदि आप क्लास टेंथ में हैं और 2024 का Board Exam देने वाले हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाला है। यहाँ सिर्फ मैं आपको सिलेबस के बारे में नहीं बताऊंगा कि सिर्फ सिलेबस के बारे में बता के चला जाऊंगा, पूरा आपका टाइम टेबल भी बताऊंगा कि टाइम टेबल किस तरह से बनाना है, किस तरह से बनाऊंगा, किस तरह से आपकी Strategy होनी चाहिए, ठीक है, किस तरह से आप पढ़ाई करेंगे, सारा कुछ आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और सबसे महत्वपूर्ण जानकारी कि मैं आपको किस तरह से काम आऊंगा, किस तरह से पढ़ाऊंगा, क्या क्या पढ़ाऊंगा, तो ये मैं भी बताने वाला हूं भाई, जो लोग मेरे को नहीं जानते हैं। तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले class 10 science के विज्ञान के सिलेबस के बारे में कि 2024 में कौन से सिलेबस कटे हैं। हमने देखा कि जब कोविड टाइम आया था, कोविड के दौरान 30% सिलेबस रिड्यूस हो गया था, हो गया था ना, हो गया था ना, हाँ या नहीं बताओ जल्दी से, हुआ था ना। तो देखते हैं आज का सिलेबस 2024 का सिलेबस। विज्ञान में यदि देखें कितने में, रसायन विज्ञान में, जिसको हम लोग बोलते हैं केमिस्ट्री, हिंदी से बोलेंगे रसायन विज्ञान, ठीक है, केमिस्ट्री। केमिस्ट्री में सिर्फ और सिर्फ आपको 4 चैप्टर पढ़ने हैं। कितने? 4। कितने? बोलो बोलो, कितने कितने कितने? 4, सिर्फ 4 चैप्टर। पहला कौन सा है? रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण, पहला। दूसरा कौन सा है? अम्ल क्षारक एवं लवण। तीसरा कौन सा है? धातु और अधातु। चौथा कौन सा है? कार्बन एवं उसके यौगिक। तो दोस्तों क्लास टेंथ रसायन विज्ञान में सिर्फ और सिर्फ आपको 4 चैप्टर पढ़ने हैं, ठीक है। आप किसी भी बोर्ड से हैं, आप यूपी बोर्ड से हैं, है ना, एमपी बोर्ड से हैं, बिहार बोर्ड से हैं, तो ये वीडियो में सब कुछ मतलब पूरा फायदा आप लोगों को होने वाला है सभी बोर्ड के लिए, क्योंकि ये चैप्टर्स आपके भी बोर्ड में है, है ना। वही चैप्टर्स मैं आपको पढ़ाऊंगा, अच्छे से आप लोगों की तैयारी को करवाऊंगा। तो ये 4 चैप्टर हो गए आपके रसायन विज्ञान के अंदर। अब बात की जाए जीव विज्ञान के अंदर, तो जीव विज्ञान के अंदर 3 चैप्टर आपको पढ़ने हैं, ठीक है। लेकिन यहां पर एक चैप्टर और ऐड है, जो पहले चैप्टर था, है ना, नियंत्रण एवं समन्वय, कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन। तो परेशान होने की बात नहीं है, आपके साथ आपका भाई Bioaman है तो बिल्कुल से बायोलॉजी में तो परेशानी लेने की जरूरत ही नहीं है, टेंशन तनिक भी नहीं लेना है, बस जितना आपका भाई Bioaman कह रहा है बस उतना ही करना है, ठीक है। चलिए, क्या है कि जीव विज्ञान में आपको 4 चैप्टर, ये चैप्टर का थोड़ा सा है ना वो टाइप में है कि पता नहीं आता है कि नहीं आता है। जैसे अगर पिछले वर्ष की बात की जाए तो पिछले वर्ष ये नहीं आया था ये चैप्टर, है ना, क्योंकि अगर मैं आपको जो है 2000, ये कब की, सॉरी ये 2022 की मेरे पास एक वो रखी थी, है ना, क्या है जो है 30% Syllabus जब रिड्यूस हुआ था तो मेरे पास क्वेश्चन बैंक थी, तो इस क्वेश्चन बैंक में ये चैप्टर कट हुआ था, नियंत्रण एवं समन्वय। तो इस पर अभी भी डाउट है लेकिन आ सकता है, तो मैं इसको पढ़ा दिया हूं, उसको पढ़ लेना, ठीक है। अनुवांशिकता वाले चैप्टर में 2024 में यह है कि अनुवांशिकता के साथ साथ हमें जैव विकास भी पढ़ना पड़ता था, लेकिन इस साल क्या है सिर्फ हमें अनुवांशिकता के बारे में ही पढ़ना है, जिसमें मेंडल के तीनों नियम है, पहला प्रभाविता, दूसरा पृथक्करण और तीसरा स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम, है ना। सब कुछ हमें पढ़ना पड़ेगा, परेशान मत होना, मैं पढ़ाऊंगा, है ना। चलो, तो जीव विज्ञान के अंदर ये दी, ये आपको 3 चैप्टर पढ़ने होंगे, लेकिन अपने दिमाग के बारे में पढ़ना है, आपकी बॉडी कैसे कंट्रोल हो रही है, मैं कैसे बोल रहा हूँ, यहाँ पे जो लिखा है कक्षा 10 विज्ञान के बारे में बताने आया हूँ ना, तो मैं विज्ञान की ही बात कर रहा हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं क्लास 12 बायोलॉजी की बात कर दूँ, ऐसा नहीं है कि मैं लाल शैवाल रोडोफाइसी की बात कर दूँ, ऐसा नहीं कि मैं पीजीटी का Syllabus उठा लूँ, ऐसा नहीं कि मैं कोई और बायोलॉजी पढ़ाने लगूँ, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर मैं class 10 विज्ञान ही पढ़ा रहा हूँ। क्यों? क्योंकि मैं कंट्रोल हूँ और मेरे बॉडी कोऑर्डिनेट कर रही है उसी तरह से जैसे मैं कंट्रोल हूं। जिसको कंट्रोल कौन कर रहा है वो पढ़ेंगे हम इस चैप्टर में, नियंत्रण एवं समन्वय में, ठीक है। चलिए फिर आगे आपका जीव विज्ञान में आपने देख लिया। अब इन चैप्टर्स को पढ़ना कैसे है, इन चैप्टर्स को आसानी से मैं आपको बिल्कुल एक एक पॉइंट समझा समझा कर कैसे पढ़ाऊंगा जिससे आपके विज्ञान में 100 में 100% नंबर है ना आप हासिल कर ले। किस तरह से Strategy, किस तरह से पढ़ना है, ठीक है। तो ये हुआ आपका जीव विज्ञान। अब बात की जाए अगर भौतिक विज्ञान की, तो भौतिक विज्ञान के अंदर दोस्तों आपको 5 चैप्टर पढ़ने हैं। कौन से? 5 चैप्टर। भौतिक विज्ञान से आपके 2 चैप्टर जो है कट हो गए हैं, है ना, प्राकृतिक संसाधनों का प्रबंधन जो था और ऊर्जा के स्रोत, 2 चैप्टर आपके कट हो गए हैं। तो यहाँ पे क्या है कि प्रकाश का चैप्टर है, प्रकाश का परावर्तन एवं अपवर्तन, इसके बाद मानव नेत्र एवं रंग बिरंगा संसार, लाइट पढ़ना है, ह्यूमन आई पढ़ना है, फिर इलेक्ट्रिक पढ़ना है, विद्युत पढ़ना है, ठीक है। फिर विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव आपको पढ़ना पड़ेगा। जिन बच्चों को ये विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव थोड़ा सा लगता है ना भाई, ये थोड़ा सा भैया थोड़ा सा वो है, है? उसको तो पढ़ना पड़ेगा भाई, कंफर्म 100% की गारंटी, उसको पढ़ना पड़ेगा। और परेशान मत होना, मैं पढ़ा दूंगा, ठीक है, परेशान मत होना, तनिक भी, तनिक भी टेंशन लेना ही नहीं है, मैं हूं ना, डोंट वरी। फिर लास्ट चैप्टर है आपका हमारा पर्यावरण। अगर ये चैप्टर ऐड हो जाएगा नियंत्रण एवं समन्वय, तो हमारा पर्यावरण चैप्टर हो जाएगा चैप्टर नंबर 13। तो टोटल हमें कितने चैप्टर पढ़ने होंगे? 13। अगर ये ऐड नहीं है तो टोटल हमें नंबर कितने चैप्टर पढ़ने होंगे? 12, ठीक है। अब देखिए मैं कैसे काम आऊंगा, तो हमारा जो ये चैनल है, आप लोगों का जो ये प्यारा सा चैनल है Bioaman Point, इस चैनल पर एक Playlist है है ना, जिस Playlist का नाम है class 10th science, ठीक है, ये Playlist का नाम है। Playlist की लिंक मैं आपको जस्ट इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के नीचे दे दूंगा, आप तुरंत चेक कर लीजिएगा, ठीक है। इस class 10th science में आपको ये सभी चैप्टर पढ़ाए गए हैं, सभी, और वो भी इतने अच्छे अंदाज में, इतने बेहतरीन तरीके से, पूरे यूट्यूब पर आप ढूंढोगे ना तो ऐसा वीडियो मिलेगा नहीं, ठीक है, क्योंकि ऐसा वीडियो ऐसे तरह से मैंने कहीं पढ़ाया ही नहीं, मैं तो सिर्फ यहीं पढ़ाया है ना। इसके बाद क्या है, आपको एक Playlist और चेक करनी है स्पेशल बायोलॉजी के लिए। जो बच्चे बायोलॉजी जीव विज्ञान को अपनी बिल्कुल जान मानते हैं, जीव विज्ञान को ही अपनी पूरी दुनिया मानते हैं, जहान मानते हैं, पूरा संसार मानते हैं, उनके लिए एक Playlist है क्लास 10th जीव विज्ञान, ठीक है, बायोलॉजी यानी कि कक्षा 10 जीव विज्ञान के नाम से, वो भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे जाके देखना, सभी वीडियो आपको मिलेंगे। अब बात आती है, पढ़ा तो हमने दिया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन करवाएगा? तुम्हारे चाचा करवाएंगे, हैं, दद्दू करवाएंगे, कोई नहीं करवाएगा, मैं करवाऊंगा, ठीक है। अब एक Playlist और है, ठीक है, कौन सी? class 10th science imp Questions, ठीक है, ये Playlist की लिंक भी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दे दूंगा, चेक कर लेना। तो ये तो आपका साइंस है, ठीक है, विज्ञान का। और इसका जो देखिए क्लास 10th विज्ञान जीव विज्ञान में मैंने डिटेल से पढ़ाया है, आप लोग जाके पढ़ लीजिएगा, ठीक है। Syllabus नहीं चेंज हो रहा है, बस चैप्टर्स आपके कम ज्यादा हो रहे हैं, ठीक है, Syllabus उतना ही है, ठीक है। इसके बाद class 10 science important question देख लीजिएगा। यदि आप Social science भी पढ़ना चाहते हैं, एक साल क्या था अभी ए, पिछले वर्ष ही दो हज़ार, ए, बाईस में, 2022 में बहुत से बच्चों को कमेंट आया था कि भैया Social science आपको पढ़ाना है, मेरे को बोला कि भैया Social science पढ़ाना है। अब फिर मैं क्या करता, फिर तो मेरे को पढ़ाना ही पड़ता। अब भैया फिर मैं पढ़ाना ही पड़ा, फिर मैंने सोचा यार क्या, फिर मैंने Syllabus Syllabus देखा Social science का, फिर मैंने Social science भी पढ़ाया, है ना। तो आप लोग एक चैनल और है क्लास 10th, सॉरी Playlist है class 10th Social science, ठीक है, ये Playlist है, इसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मिलेगी। इस चैप्टर, इस जो है लिंक को देख लेना, तो आपका Social science के जितने चैप्टर्स हैं ना उनको मैं बेहतरीन तरीके से आपको पढ़ाया हूं, आप लोग जाकर के पढ़ लीजिएगा। और सच में गारंटी के साथ कहता हूं, वादा करता हूं मैं आपसे कि आपको बोरियत नहीं होगी पढ़ते दौरान, ठीक है। जब आप पढ़ रहे होंगे, वीडियो को देख रहे होंगे, तनिक भी आप बोर नहीं होंगे, आप लगातार अच्छे से बिल्कुल मस्ती में पढ़ते जाएंगे, तो ठीक है। अब बात कीजिए टाइम टेबल की, तो बच्चे मैं कहता हूं कि टाइम टेबल आप खुद बनाओ, अपना बनाओ, ठीक है। आप खुद एक टाइम टेबल बनाओ, एक पर्चे में लिखो। अगर वो टाइम टेबल आपसे 40 से 60% भी फॉलो हो जाता है आपका, आपके द्वारा बनाया गया टाइम टेबल, क्योंकि आप जो टाइम टेबल बनाते हो बहुत तगड़ा होता है, है ना, बिल्कुल टाइम के बिल्कुल पंक्चुअल हो जाते हो टाइम टेबल बनाते समय, लेकिन उसके बाद नहीं रहते हो। क्यों? क्योंकि हमारी वैसी आदत ही है, हमारी वैसी हैबिट ही है।
अगर कोई आपको मार देता है, आता है, आप पढ़ रहे हो, कुछ कर रहे हो, कोई आपको मारा चटाक से, तो आपको क्या आया? आपको गुस्सा आया, आपने उसको देखा छोटा है कि बड़ा है, अगर छोटा है तो आपने फिर कूटा उसे, अब बड़ा है चुपचाप मुंह लटका के रोने लगे या भाग गए। ऐसा होता है ना? ऐसा तो होता नहीं। मारने के बाद आपने सोचा, हाँ, मारा, किसने मारा, क्यों मारे, मुझे क्यों मारे, यहां क्यों मारे, क्या कारण है, ऐसा तो पूछते नहीं। कोई पीटा तुरंत गुस्सा आया, ऐसे होता है ना। तो इसी तरह हमारा हैबिट भी होता है, ठीक है, वही न्यूरॉन्स वही पाथ डेवलप है, उन्हीं पाथ को सुधारना होता है, ठीक है। तो वही टाइम टेबल आप बनाओगे, पूरा टाइम टेबल मतलब टाइम बिल्कुल मैनेज कर लोगे कि भाई सुबह उठना है, बस ब्रश करके एक घंटे के अंदर खाना खा के नहा लेना है, ऐसे होगा नहीं, याद रखना। एक दिन में नहीं होगा, दो दिन में नहीं होगा, अगर करोगे तो हो जाएगा, ऐसी बात नहीं है। लेकिन अगर 40 से 60% 50% भी वो टाइम टेबल फॉलो हो गया तो याद रखना बहुत बड़ा काम तुमने कर लिया। अब उसी को करते रहो, आगे निकल जाओगे, ठीक है। Strategy की बात की जाए तो आप लोग Strategy क्या बनाएंगे? देखिए मैं जो बनाता हूं मैं वही बताऊंगा, मैं कहीं से उठाई गई बातों को भाई नहीं बताऊंगा साहब से। जब भी मैं किसी भी एग्जाम की या किसी भी जो है चीज़ की मैं तैयारी करता हूं तो सबसे पहले, सबसे पहला काम मैं ये देखता हूं कि उसका Syllabus कितना है, है ना। मैं उसका Syllabus देखता हूं। Syllabus में स्पेशली देखता हूं क्योंकि उसमें कितने चैप्टर पढ़ने होंगे, चैप्टर के नंबर देखता हूं। अच्छा 13 चैप्टर पढ़ने होंगे, कितने? 13। कितने पढ़ने होंगे? 13। तो अब मैं Strategy बनाता हूं कि इन 13 चैप्टर में से मैं पहले महीने में 5 चैप्टर, दूसरे महीने में 5 चैप्टर और तीसरे महीने में भाई कम पढ़ूंगा, घूमूंगा उसमें, तीसरे महीने में 3 चैप्टर पढ़ूंगा। ये Strategy हो गई। पहले महीने में 5 चैप्टर मैं 10 दिन के अंदर पढ़ रहा हूं कि 5 दिन के अंदर कि 20 दिन के अंदर, वो मेरे पर डिपेंड है और मैं उसको ख़त्म कर लेता हूं। क्योंकि देखो हमारा जो माइंड है वो रिवॉर्ड सिस्टम पर काम करता है, उसको रिवॉर्ड चाहिए होता है। आप रिवॉर्ड दीजिए, जब मैं 5 चैप्टर ख़त्म करूंगा ना तो भाई मैं घूमने जाऊंगा जो है कहाँ, गार्डन में, और वहाँ चॉकलेट लेके जाऊंगा, आइसक्रीम लेके जाऊंगा, वहाँ खाऊंगा, बिल्कुल मस्ती करूंगा, लोगों को देखूंगा, ठीक है। तो ये रिवॉर्ड हुआ। अब आपका दिमाग क्या करेगा, अब आपका दिमाग जो 5 चैप्टर है ना वो अच्छे से पढ़ेगा, भाई जल्दी पढ़ जल्दी पढ़ जल्दी पढ़, क्योंकि दिमाग को रिवॉर्ड चाहिए होता है। अगर कोई रिवॉर्ड ही नहीं मिला तो क्या हुआ, हमने ना यार पढ़ना तो है। पप्पा बोले ना कि अगर बेटा 10th में तेरे 95% आ गए तो मैं तेरे को बाइक दिलवाऊंगा। क्या दिलवाऊंगा? बाइक। तो वो बच्चा इसलिए नहीं पढ़ रहा है कि उसको 95% के जो है अच्छे से पढ़े, चीजों को समझ के पढ़े, उसको पढ़ना है क्यों? क्योंकि उसे बाइक चाहिए। अब यहाँ पे बाइक आ गई इसलिए वो पढ़ लिया। कोई भी काम होता है रिवॉर्ड पे चलता है, है ना। जैसे आप देखे होंगे आसपास में जो लोग जॉब करते हैं उनको पैसे देते हैं तभी तो काम करते हैं, पैसे ना दो भला बुला लो काम पे, नहीं ना। इसी तरह हमारा दिमाग भी काम करता है रिवॉर्ड सिस्टम पे। तो उसको रिवॉर्ड दो, छोटे छोटे रिवॉर्ड दो, छोटे छोटे रिवॉर्ड दो, देते रहो जिससे उसको मजा आए, जिससे डोपामिन रिलीज होता रहे खूब ढेर सारा, आप काम करते रहें। ऐसे करके आप अपने काम को करवा लीजिए। बात बहुत छोटी है, थोड़ा सा समझोगे तो पूरी बात समझ आएगी, है ना। जैसे मैं क्या करता हूँ, इसी तरह मेरा भी रहता है। जैसे मैं पढ़ाना शुरू किया तो जीव विज्ञान के चारों चैप्टर पढ़ाने के बाद मैं एक दूसरी बुक पढ़ूंगा। दूसरी बुक कौन सी? मैं दूसरी बुक पढ़ूंगा think and grow rich by Napoleon Hill. ये मेरे पास रखी हुई है, है ना। तो इसी तरह के मैं अपने लिए रिवॉर्ड, क्योंकि मुझे बुक रीडिंग है ना, बुक रीडिंग मेरे को बहुत पसंद है, तो मैं हमेशा कोई ना कोई किताब पढ़ता रहता हूँ। जैसे इस समय मैं ये, ये बुक पढ़ रहा हूँ, think and grow rich by Napoleon Hill. Is the best selling book in the world. And ऐसा रिवॉर्ड अब मेरा दिमाग में चल रहा है कि भाई इन चैप्टर्स को अच्छे से पढ़ा देना है, इसके बाद वो बुक पढ़नी है, तो वो रिवॉर्ड हो गया एक मेरे लिए, है ना। कोई ऐसा और रिवॉर्ड हो जाते हैं कि मेरे कोई प्रोडक्ट लेना है, कहीं मेरे को जाना है, तो मैं ये काम करके ही जाऊंगा, अन्यथा मैं जाऊंगा ही नहीं, खत्म। अगर ये काम नहीं हुआ तो मैं नहीं जाऊंगा, नहीं हुआ तो नहीं जाऊंगा, अब वहां जाना भी जरूरी है, तो करना क्या होगा, वो काम तो पहले करना होगा। इस तरह करके काम होते हैं। याद रखना, कभी भी डिमोटिवेशन आए, परेशानियां आए, कोई भी चीज़ आए ना, तो ये मत समझना कि ये परेशानियां सिर्फ तुम्हारे, तुम्हारे पास हैं। ये समझो, ये बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ट्रूथ है कि वो परेशानियां सबके पास हैं, सबके पास, सब लोग सेम परेशानियों से उलझ रहे हैं, सब लोग सेम परेशानियों से ग्रसित हैं, ठीक है। इसलिए ज्यादा तनाव मत लेना, सभी इंसान हैं, जैसी परेशानियां आपको आ रही वैसी सबको आ रही है, ठीक है। तो बिल्कुल भी तनाव लेने की जरूरत नहीं है, अपना काम धीरे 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 करते रहना, है ना। इसी बात पर एक पंक्ति मेरे को याद आ रही है कि जब कबीर दास जी की ये पंक्ति है, उन्होंने बोला कि धीरे धीरे रे मना धीरे सब कुछ होए, माली सींचे सौ घड़ा ऋतु आए फल होए। कि हे मन, सब कुछ धीरे धीरे होता है, सब कुछ धीरे धीरे ही होगा, धीरे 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 धीरे। माली जब सौ घड़े पानी के सींचता है तब जाकर के ऋतु आती है, तब फल होते हैं।
है ना। इसलिए अपने जीवन में धैर्य रखना, धीरे धीरे चलते रहना, चलते रहना, चलते रहना। अगर निरंतर चलते रहे ना तो सफलता आपको ही मिलेगी। वो आपका इंतजार करके बैठी होगी कि निरंतर चल के आए मेरे लाल, मेरे प्यारे, मेरे मीठे, मेरे काले पीले, मैं उनको मिल जाऊं। धीरे धीरे चलना, सबको सफलता मिल जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Wish you all the best, thank you. अच्छे से पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए। Bioaman की शुभकामनाएं आप सभी लोगों के साथ हैं। आप लोग अच्छा करेंगे लाइफ में भी और board Exam में भी। धन्यवाद दोस्तों।